Perfumes का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Perfumes का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो परफ्यूम का प्लूरल यानी बहुवचन होता है Perfumes, यानी कि एक से ज़्यादा परफ्यूम को हम Perfumes कहते हैं। और परफ्यूम का अर्थ होता है इत्र, खुशबू, परिमल, अतर या सुगंधी। तो एक से ज़्यादा इत्रों या खुशबुओं को हम Perfumes कह सकते हैं। इसके अलावा इसका कई बार वर्ब के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि किसी चीज़ को सुगंधित करना या सुगंधित बनाना को भी परफ्यूम कहते हैं। तो परफ्यूम का इस्तेमाल जब हम वर्ब के रूप में प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही, she, it या सिंगुलर थर्ड पर्सन के साथ करते हैं तो इसके साथ हम एस लगाते हैं रूल के अकॉर्डिंग, जिससे Perfumes बनता है। और Perfumes का अर्थ होता है कि परफ्यूम करता है या करती है या कर देता है या कर देती है, यानी कि सुगंधित कर देता है या कर देती है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि हम परफ्यूम की एक विस्तृत श्रृंखला का स्टॉक करते हैं तो आप कहेंगे we stock a wide range of perfumes, we stock a wide range of perfumes.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।